कुछ समय पहले यहाँ पे ये खबर आ रही थी कि थॉर फोर के बाद अगला जो केमियो होगा, जो क्रिस हेम्सवर्थ का, वो यहाँ पे हम लोग को डेडपूल थ्री में दिखाई देगा। और उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आगे जाके थॉर हम लोग को एवेंजर्स फाइव मूवी में भी देखने को मिलेगा। लेकिन सबसे बड़ा सवाल ये आता है कि मार्वल आगे के कदम उठाएगा थॉर फाइव मूवी बनाने के लिए, या फिर सुनने में जो ये आ रहा है कि एवेंजर्स के बाद, यानी कि जो आगे जाके सीक्रेट वॉर मूवी आने वाली है, वहाँ पे एक अल्टीमेट रिबूट होगा, तो आगे जाके हम लोग को एक नए सिरे से थॉर की मूवी दिखाई देगी, जहाँ पे एक नए एक्टर हम लोग को दिखाई देंगे। तो यहाँ पे सवाल ये काफ़ी इंटरेस्टिंग हो जाता है, जहाँ एक तरफ क्रिस हेम्सवर्थ की बात करें तो यहाँ पे ये कहा जा रहा था कि वो अपनी बीमारी के चलते एक लंबा ब्रेक लेने वाले हैं, और वही दूसरी तरफ बात करें कि वो थॉर चाहते हैं लेकिन उसकी जो टोन हो वो बिल्कुल अलग टाइप की हो।
क्योंकि
यानी दोस्तों अगर हम बात करें थॉर की तो एक परफेक्ट ओरिजिन मूवी थी। बात करें थॉर डार्क वर्ल्ड की तो वो कुछ ज़्यादा ही डार्क हो गई थी। और ये बात करें रैग्नारोक की तो यहाँ पर हम लोग को एक लाइटर टोन का थॉर देखने को मिला।
जिसका ये
ये रूप ऑडियंस को पसंद आया। फिर डायरेक्टर को ये लगा, ओ तो ऑडियंस कॉमेडी थॉर को देखना चाहती है, तो यहाँ पर उन्होंने थॉर फोर में इतनी कॉमेडी भर डाली कि ऑडियंस को लगा कि यहाँ पे वो ओवरवेलम हो रही है इस थॉर के वर्जन से, जिसकी वजह से दोस्तों थॉर फोर ऑडियंस को पसंद तो आई, लेकिन ये उस लेवल तक हिट नहीं कर पाई जितनी कि एक पार्ट फोर मूवी हिट करनी चाहिए। उसी तरह दोस्तों अब थॉर फाइव से काफ़ी उम्मीदें हैं, हालांकि चीज़ें सेटअप हो चुकी हैं, जैसे कि हरक्यूलिस का आना, थॉर की अडॉप्टेड डॉटर लव का होना, इन सब के अलावा कुछ नए विलन्स का भी आना। लेकिन सवाल ये आता है क्या थॉर फाइव बनेगी, क्योंकि बात करें हम लोग कुछ ऐसी मूवीज़ की अनाउंसमेंट तो नहीं हुई है, लेकिन ये कंफर्म कर दिया गया है कि यहाँ पे वो कैंग डायनेस्टी से पहले आने वाली है, तो उसमें नाम आता है डॉक्टर स्ट्रेंज थ्री का।
जिनकी लेकिन यहाँ
यहाँ पे थॉर के बारे में अभी तक ऐसी कोई खास अपडेट नहीं आई है, तो मेरे हिसाब से अगर मार्वल थॉर को और ताकतवर दिखाना चाहता है तो यहाँ पे मे भी आगे जाके सीक्रेट वॉर में किसी मल्टीवर्स से थॉर आएगा, जो कि हम लोग के जो करंट एमसीयू का थॉर है उससे भी ज़्यादा ताकतवर होगा। और रही बात दोस्तों कॉमेडी एलिमेंट की, तो ये तो डिपेंड करता है सिचुएशन पे कि थॉर कब कॉमेडी करेगा। लेकिन हाँ, अगर हम लोग बात करें सीक्रेट वॉर के इवेंट्स की, तो यहाँ पे काफ़ी सीरियस लेवल का थॉर हम लोग को देखने को मिल सकता है। लेकिन इसके आगे क्या थॉर फाइव बनेगी, तो यहाँ पे आगे जाके सीक्रेट वॉर के इवेंट्स ही बताएंगे कि आगे जाके हम लोग के थॉर के साथ क्या होगा। क्योंकि दोस्तों अब सिर्फ बात सिर्फ एक यूनिवर्स पे नहीं आई है, बल्कि पूरे मल्टीवर्स का सवाल होता है, और यहाँ पे कई थॉर्स हम लोग को देखने को मिल सकते हैं।
और यहाँ पे दोस्तों
दोस्तों अगर हम लोग विलन्स की बात करें तो ऑडियंस को लग रहा होगा कि थॉर के सामने हरकुलिस आएगा, क्योंकि इसे ज़ीउस ने भेजा हुआ है थॉर से बदला लेने के लिए। लेकिन दोस्तों ये तो सिर्फ एक कैरेक्टर है जो कि ऐसा लगे कि विलन का रोल निभा रहा है, रियल विलन कोई और हो सकता है।
अब जैसे
जैसे कि यहाँ पे तीन नाम आ रहे हैं, पहला तो मिडगार्ड सरपेंट जो कि हम लोग को एवेंजर्स इन्फिनिटी वॉर में दिखाई देने वाला था, और यहाँ पे वो अर्थ के अंदर रहता है। दूसरा हेला, यानी कि वो वापस आ जाएगी, पता नहीं कैसे।
अब यहाँ पे।
सिंपल थ्योरी की बात करें तो मल्टीवर्स के कॉन्सेप्ट के हिसाब से इनकर्जन की वजह से किसी दूसरी यूनिवर्स की हेला आके थॉर से बदला लेने की कोशिश कर सकती है। और तीसरे की बात करें तो खुद गॉड ऑफ सिम्बियोट नल हो सकता है।